हम बातें कर रहे हैं दिल से मैं आपका दोस्त आपका आजीज सुशी दोस्तों वहिदर एमान का जिकर चलते ही ऐसी हिरोईन का ऐसी आर्टिस का अक्स उभरता है जिन्होंने अपने दोर में सत्यजीत्रे से लेकर गोल्डी विजयानन तक सारे दिगज फिल्मेकर्स को मुख्त कर दिया था सत्यजीत्रे से अभिग्यान में काम करने का आफर पाकर वहिदर एमान सच मुझ बहुत घबरा गई थी पधर पंचाली, अपराजीत, जल सागर, अपूर संसार, देवी, तीन कन्या इन क्लैसिक फिल्मों की डिरेक्टर ने याद किया है तब पल भर के लिए वहिदर एमान को यकीन नहीं हुआ था उन्होंने तब अपनी समस्या बताई थी ना तो वो बंगाली बोल पाती है ना समझ पाती है इस पे उनके फ्रेंड्स ने उन्हें समझाया था ये कोई प्राब्म नहीं है इस फिल्म मेकर का नाम है सत्ते जीत रे आँख बन करके हां कहे दो ऐसा मौका जिन्दगी में कभी कभारी मिलता है जससे येस दोस्तो वहीधर रहमान एक बेहत्रीन अधाकारा उन्हेंने बहुत सारी खुर्सवत और यादगार फिल्मों में काम किया हम बातें कर रहे हैं दिल से मैं आपका दोस्तोथ आपका आजीज सुशी दोस्तो वहिदार रहमान के फ्रेंड्स ने ने समझाया कि ये कोई प्रॉब्लम नहीं है इस फिल्म मेकर का नाम है सत्य जीत रे आंक बन करके हां कहे दो ऐसा मौका जिन्दगी में कभी कभार मिलता है जैसे येस लहाजा एक पल की देर किये बिना वहिदार रहमान कलकता रवाना होगी थी दोस्तों वह भी वहिदार रहमान थी प्यासा, सोलवास साल, कागज के फूल, काला बाजार, एक फूल, चार कांटे, चौद्वी का चांड जैसी सुपर हिट फ्रॉनों की हीरोईन उन दोनों की डेट की डायरी के सारे पेजिस भरे हुए थे इन सब बातों को नजर अंदाज कर एक एक्ट्रिस का मुकाम पाने के लिए शुरू हुआ उनका एक नया अभिग्यान, गुलाबी अभिग्यान के अपने इस किरदार को बेहद सार्थक रंग देने के लिए गोरी चिट्टी वहिदारमान को अपना रंग सामला करना पड़ा था क्योंकि एक कलाकार के दोर पे वो एक सुकून था, एक संतुष्टी थी क्योंकि सत्य जीतरे उनके परफॉर्मंस से बहुत खुश हुए थे हम बातें कर रहे हैं दिल से, मैं आपका दोस्त, आपका अजीज सुशी दोस्तों हैदरबाद के वेल्टीडू परिवार में वहिदारमान का जन हुआ था, उनके पिता दिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट थे लेकिन आखिर उनके पिता वाइजाग में पॉमिनन टूप से रहने लगी थे चारों तरफ समंदर से घिरे इस शहर वाइजाग में ही वहिदारमान का लालन पालन वा, उनकी परवरिश हुई, उनकी तालीम हुई दक्षिन भारतिय परिवार में शुरू से प्राथमिक शिक्षा के साथ साथ निर्ट्य संगीत का चलन भी रहा है, आप से जानते हैं वहिदा भी इस मामले में अपवाद नहीं थी, ये उनके मादा पिता के प्रोचसान का ही नतीजा था कि उन्होंने पढ़ाई के साथ ही निर्ट्य सीखना भी शुरू कर लिया था, सबसे पहले उन्होंने विक्षा निर्ट्य शिक्षक मीनाक्षी सुंदरम पिल्लाई से न अजीज सुशी, दोस्तों वहिदा रह्मान ने निर्ट्य की शिक्षा मीनाक्षी सुंदरम पिल्लाई से लेना शुकरती, लेकिन वहिदा रह्मान जब सुर्फ 12 साल की थी, तब उनके पिता चल बसे, विध्वा मां के साथ शुरू हुआ उनका जीवन संकर्ष, इसी के वहिदार रह्मान का निर्ट्य देखकर, तेलगू फिल्मों के एक डिरेक्टर ने उनकी मां से अपनी फिल्म में वहिदार रह्मान को लेने की इच्छा गया, लेहाज़ा 95 में पहली बार वहिदार रह्मान कैमेरा के सामने खड़ी हुई, फिल्म का नाम था जैसे है, ये एक और तेलगू फिल्म रजलू माराई में काम करने का आफर मिलिया, इसी के साथ रुपहले पर्दे में उनके करियर ने एक रफतार पकड़ी, वहिदार रह्मान का फिल्म करियर शुरू हो गया, उन पे हम बात हैं कर रहे हैं दिल से, आपके दिल की गहराईयों से, मैं आ उने वहिदार रहमान में एक स्टार कॉलिटी नजर आई और 1956 में गुरूदत ने वहिदार रहमान को मुंबई में याद किया, वहिदार रहमान महां मुंबई चली गई, पहली नजर में ही गुरूदत समझ गए कि बातों ही बातों में एक अनमोल रतन की उन से मुलाका तो इस वोगी करदार वाइंड उन आपने तो नहीं हाँ जैने हैं। वॉइन करना एक्सिप कर लिए। इसमिन आपका दोस्त आपका अजीज सुशी हम बादें कर रहें दिल से। दोस्तों वहिदर रहमान ने फिल्म C.I.D. में वैम का खिर्दार निभाया इसके बात की कहानिया आप सभी जानते हैं गुरुदत उनके जिंदगी में एक अलग अध्याय बन दे लेकिन गुरुदत से अलग खड़े होकर वहिदर रहमान ने गाइड मुझे जीने दो नील कम में उन्हें अभी किया और अपने काम को उन्होंने यादगार तरीके से पेश किया। उनके करदार यादगार बने में मेमोरे बने और उने एक भैथरीन एक्टॡ़िस का किताम रिलहां गिलिस बाद वहिदर रहमान ने तैक जीक कि आप बो फिल्मों में काम नहीं करेंग उनके दोनों बच्चे बड़े हो गए थे मुंबई से उन्हें लगातार याग किया जा रहा था इसलिए वहीदरामान फिर से मुंबई के अपने बंगले में रहने लगे जाहर है अभी नहीं कि उनकी सेकंड इनिंग्स फिर शुरू हो गए हम बातें करना हैं दिल से मैं आपका दोस्त आपका अजीज सुशी दोस्तों वहीदरामान फिर से मुंबई में रहने लगे हैं उन्हें बहुत सारी फिल्मों के आफर्स आते रहते हैं लेकिन वो बहुत ही कम फिल्में सेलेक्ट करती हैं हर आफर को वो एकसिप्टिंग करती है वो काम करना चाहती है लेकिन बहुत कम और बहुत अच्छा वो बहुत चूजी है उनके फैंस इसी बात से खुश हैं कि वो फिल्मों में दुबारा नज़राने लगी है क्योंकि उनका काम सभी को अच्छ लगता है वो एक बहुत ही बहतरीन अधाकारा है हम बातें कर लें दिल से मैं आपका दोस्त आपका अजीज सुशी दोस्तों वहिदर अमान की सबसे फेरिट सबसे यादगार फिल्म कौन सी अपनी फिल्मों में विजय गोली आनंद की फिल्म काईट को वो एक महत अपूर्ण फिल्म मानती है इस फिल्म के बनने तक कोई विश्वास भी नी करता था कि वहिदर अमान को अच्छा निर्ट्य भी आता है सब यही कहते थे कि मदरास में आई सबी एक्टिसिस अपने आपको अच्छा डांसर्स मानती हैं समझती हैं लेकिन वहिदर अमान ने उन्हें समझाया कि उन्हें सच मुछ अच्छा निर्ट्य आता है उन्हें नृत्य प्रधान रोल्स मिलने चाहिए लेकिन कोई ये मानने को तयार नहीं था सभी उन्हें चौद्वी का चांद की हीरोईनी समझते थे आखिर में विजेक गोल्डी आनन ने उनके कहने पे विश्वास कर गाइट की हीरोईन रोजी की भूमिकाउने आफर की गाइट की नृत्य इसकदर लोग प्रिय हुए कि उनकी फिल्मों के बाकी निर्माता भी अपनी फिल्मों में अब बेवचा उनका नृत्य रखने लगे गाइट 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 की सबसे बहतरी फिल्म में ये मानती है फुछ गाइट गाइट के गाने गाइट के डानसे बहुत बहुत पसंद किये गए और सबी प्रोडूसर्स डिरेक्टर्स ने भी मान लिया कि वहिदरमान एक बहुत ही अच्छी डानसर है और उसके बाद उनके हर फिल्म में वज़ा बेवजा से उनका नृत्य रखा जाने लगा फिल्म दिल दिया दर लिया में वहिदरमान उन दोनों काम करी थी इस फिल्म के डिरेक्टर थे कदार सहा उन्होंने इस फिल्म में भी उनका नृत्य रखना चाहा आला कि इसकी कोई ज़रुत नहीं थी फिल्म की कहानी में उनके नृत्य की कोई जगा ही नहीं थी इस फिल् लिए अएक इसा नुट्य रखने वाले हैं जिसमें वहीदर रामान को नुट्य करना ही होगा। लेकिन एयर करदार की तो जिद थी कि वह फिल्म में ऐसा एक नुट्य रखेंगे ही। तब वहीदर रामान ने एक बहाना बनाया। एक दिन वो स्टूरे पहुंची और उनसे बोली करदार सहाब कल काईट की शूटिंगे दोरान मेरा पैर फिसल गया और पैर में मुझे मोच आगी है डॉक्टर का कहना है मैं एक साल तक डांस महीं करता हूँ ये सुनते ही यार करदार ने फिल्म में नुर्टि रखने का अपना एरादा चोड़ा हम बातें कर रहें दिल से मैं आपका दोस्त आपका आजीज सुशी दोस्तों गुरुदत ने कई बड़ी फिल्मों का निर्मान किया था उनकी फिल्म कागस के फूल में एक सीन था जहां बेबी नाज वहिदर अमान से आकर शिकायत करती है कि उन्होंने उसके माबाप को अलग किया है वहिदर अमान को जवाब में कहना था तुम्हारी तुमाहे बाप मर गया है तो क्या हुआ मेरा तो कोई नहीं है लेकिन न जाने क्यों वहिदर अमान जब भी ये डायलोग बोलती उन्हें रोना आ जाता कई बार रीट देखवा बात ये थी कि इस शौट को विक्षराइज करने से कुछ दिन पहले ही उनकी माँ की मिर्तिय हुई थी इसलिए जब भी उन्हें ये जारोग बोलना पड़ता था वो रो पड़ती थी हर कलाकार बहुत समवेदन शीर होता है उनके निजी जीवन के अनुभव भी कलाकार के परसनल लाइफ के अनुभव भी उनकी भूमिका पे गहरा असर डालते हैं और यही हुआ वही दर्मान क के साथ थी हम बादें कर रहें दिल से मैं आपका दोस्त आपका आजीज सुशी दोस्तों कुछ रोल्स ऐसे होते हैं जिनको अभीनित करते समय ऐसा लगता है कि वो अवाड दिला सकते हैं लेकर न ऐसा होता नहीं है फिल्म खामोशी के बारे में वही दर्मान के साथ ऐसा ही इस फिल्म में याने खामोशी में अपनी भूमिका से वहिदरमान ने ऐसी उम्मीद बांध रखी थी क्योंकि इस रोल को बड़ी गहराई से निभाया था और उन्हें पूरी उम्मीद थी कि इसके लिए उन्हें ठेज सारे पुरसकार मिलेंगे लेकिन ऐसा नहीं हुआ दोस्तों फिल्म खामोशी में काम करने की इच्छा वहिदरमान को तब से थी जब से उन्होंने इस फिल्म की कहानी पर बनी बांगला फिल्म दीब चेले जाई देखी थी इस फ्रिम का हिंदी वर्शन बनाने के लिए वहिदरमान ने कई प्रोडूसर से कहा, लेकिन सभी यही बात केते थे कि ये तो आर्ट फ्रिम का थीम है और तब वहिदरमान बहुत डिसपॉइंट हो जाती है, लेकिन एक दिन हिमन दा उनके पास आया, यहने हिमन कुमार, उन् इस फिल्म में वहिदरमान को लेना चाहते हैं हिमन कुमार ने फिल्म फॉरण शूर कर दी जब अच्छी फिल्म बनने के बाद कोई डिस्टिब्यूटर इस फिल्म को खरीदने को तयार नहीं हुआ तो हिमन कुमार बहुत परिशान हुए हिमन कुमार ने एक डिस्टिब्यूटर को ये फिल्म खामोशी दिखाई तो उन्होंने इस फिल्म को गलर बनाने की सबाद दी जब ये बात मालब हुई तो वहिदरमान ने उन्हें सुझा दिया थी कि वो पूरी फिल्म बनाने के बाद ही किसी distributor को ये फिल्म दिखाया हमंकमार ने वह साहिए लिए जब फिल्म खामोशी कमप्लीट होगई तभी उसे डिस्रिपुटर्स को दिखायगे और रिलीज होने के बाद इस फिल्म ने खामोशी ने जबर्दस तहल का मचा दिया हम बातें कर रहें दिल से मैं आपका दोस्तापका अजीज सुशी दोस्तों फिल्म खामोशी में अपनी भूमिका के लिए पुरसकार मिलने की वहिदरमान को पूरी पूरी उमीद थी उन्हें यकीन था कि उस वर्ष का पुरसकार उन्हें मिलेगा जरूर मिलेगा लेकिन इस फिल्म के रोल के लिए उन्हें कोई पुरसकार नी मिला हाँ उन्हें पुरसकार मिला आवाड मिला फिल्म नील कमल की भूमिका के लिए नील कमल में वहिदरमान ने बहुत अच्छा भी ने किया था, बहुत अच्छा काम किया था, लेकिन ना जाने क्यों वहिदरमान को लगता है कि इस रोल में याने नील कमल के रोल में ऐसा कुछ नहीं था कि उन्हें पुरसकार मिले, लेकिन पुरसकार उन्हें मिला फिल्म नी पर्मोशनल रोल्स में वहिदरमान को खास दिल्चस्पी है लेकिन एक एक्ट्रिस के रूप में ऐसे रोल करके उन्हें काफी संतोश मिलता है। ऐसी ही एक भूमिका थी फिल्म तीसरी कसम की जिसे बनाया था शैलिंदुनी। इस फिल्म की अपनी नौटंकी वाली बाई की भूमिका से वह बहुत प्रभावित हुई थी। क्योंकि इस फिल्म में डिरेक्टर बासू भटा चारिया ने फिल्म की शूटिंग करते वक्त इस बात का खास ध्यान रखा था कि फिल्म का जो भी सीन फिल्माया जाए वो जिन्दगी के बहुत खरीब हुई। तीसरी कसम लाजवाब फिल्म थी। इस फिल्म को नैशनल आवार्ड भी मिला था। गाना था जिसका डिरेक्शन किया था शम्भू महराज ने। शम्भू महराज और बासू भटा चारे ने वहिरमान को एक गाना सुना और उनसे कहा कि उस गाने पे वो अपने हिसाब से डांस करें, निर्ट्य करें। उनके कहने पे बासू भटा चारे और शम्भू महराज की कहने पे उन्होंने उस गाने पे डांस की और लोगोंने उसे बहुत सरहा बहुत पसंद किया। हम बातें कर रहे हैं दिल से, मैं आपका दोस्त आपका अजीज सुशी। दोस्तों वहीदरमान ने बहुत सारी खुफफ़त फिल्म में काम किया। खामोशी, गाइट, तीसरी कसम, दिल दिया, दर्द लिया, जौद्वी का चांद, कागस के फूल, प्यासा, सभी फिल्में यादगार। लेकिन वहीदरमान मानती हैं कि गाइट का किरदार उनका सबसे मेमोरेबल, सबसे यादगार किरदार है, सबसे बहतरीन फिल्म है उनके करियर की गाइट, क्योंकि विजह आनन ने उसे इस तरह बनाया कि उसमें कहानी थी, जजजबा था, ये एक बहुत ही खुफ़सुरत अच्छा कारा है, एक महान काला कारा, जब भी काम करती हैं, दिल से करती हैं, तब ही तुम्हें कहता है, हमेशा अपने दिल की बात सुनो, क्योंकि दिल आखिर दिल है, दिल आपका आइना है, अपने दोस्त अपने अजीज, सुशील गजवानी को इचासत दीजिए,